हेलो एवरीवन वेलकम टो आर चैनल इस वीडियो में देखेंगे कक्षा तीन के विशे गनीत के क्विज अभ्यास का सॉलुशन तो चलिए फटा फ़र से बिना तेरी के स्टार्ट करते हैं तो यहां आपको सबसे पहले पिक्चर दे रखी है जहां पर दे रखा है घर से खेल के मैदान की दूरी दे रखी है दो किलो मीटर और खेल के मैदान से पुस्त काले की दूरी दे रखी है तीन किलो मीटर ठीक है तो इससे रिलेट कोशन है घर से पुस्तकाले के बीच की दूरी खेल के मैदान से पुस्तकाले के बीच की दूरी से है तो यहां घर से पुस्तकाले के बीच की दूरी टोटल हो जाएगी दो और तीन पाँच किलोमीटर और खेल की मैदान से पुस्त काले के बीच की दूरी है 3 किलो मिटर तो 5 किलो मिटर 3 किलो मिटर से जादा है तो यहां हो जाएगा हमारा ब्लैंक में आंसर आएगा option B से अधिक है second question है दो वर्ष पूर वीना 92 सेंटी मिटर लंबी थी अब वह 1 मिटर 17 सेंटी मिटर लंबी है दो वर्षों में उसकी लंबाई कितने बड़ी तो यहां 100 सेंटी मिटर में 1 मिटर होता है आपको यह ध्यान रखना है तो यहां हम जब सॉल करेंगे तो 92 सेंटी मिटर पहले लंबी थी अब है 1 मीटर और 17 सेंटीमीटर तो बरानवे में 100 सेंटीमीटर से कितना कम थी वो दो वश पूर 8 सेंटीमीटर तो यहां कितने बढ़ गए 17 सेंटीमीटर बढ़ गए उसकी 100 सेंटीमीटर से नेक्स अगिन एक पिक्चर दे रखी है जहां पर घर से स्कूल की दूरी दे रखी है 875 मीटर, स्कूल से पूल की दूरी दे रखी है 587 मीटर, अब यहां इस से रिलेट कोशिन है, घर और पूल के बीच की दूरी से है, तो घर और पूल के बीच की दूरी निकालेंगे, तो यहां निकलेगा हमारी 875 में हम 587 को जोड़ देंगे और इस्कूल से पूल की बीच की दूरी है 587 तो यहां घर से पूल की दूरी जादा है तो यहां आंसर हो जाएगा option first से अधीक है. next again एक picture दे रखी है जहां पर घर से खेल के मैदान की दूरी दे रखी है 2 km खेल के मैदान से पूस्तकाले की दूरी दे रखी है 3 km इससे relate question है दिये गए चित्र में रमन का घर, स्कूल का घर के मैदान और स्कूल का पूस्तकाले दिखाया गया है उसके घर और खेल के मैदान के बीच की दूरी, खेल के मैदान और पुस्तकाले के बीच की दूरी से है, तो घर और खेल के मैदान की बीच की दूरी कितनी हो गई, दो किलो मीटर, खेल के मैदान और पुस्तकाले की बीच की दूरी है, तीन किलो मीटर, तो घर से खेल के मैदान की दूरी कम है, तो यहाँ अ तो 19 दर्जन अंडे एक दर्जन में 12 अंडे होंगे तो 19 दर्जन इंटू 12 कर दीजिए आंसर मिल जाएगा आपके पास में आप्शन सेकिंड 228 अंडे Next Question देखेंगे Next Question है एक बर्गर की कीमत रुपे 20 है यदि एक दुकान दार ने मंगलवार को 24 बर्गर बेचे तो उसने उस दिन कितने रुपे कमाए तो एक बर्गर की कीमत है 20 मंगलवार को उसने 24 बर्गर बेचे तो 24 गुना बीस कर दीजिए आपके पास में आंसर चार सो असी तो यहां उसने मंगलवार के दिन चार सो असी रुपे कमाई नेक्स कोशन है खाली स्थान भरिये 15 दर्जन केले में कुल रिक्त स्थान केले हैं एक दर्जन में 12 केले होते हैं तो 12 इंटू 15 कर देना है तो आंसर हो जाएगा ओप्शन सैकीन 180 केले नेक्स कोशन देखेंगे नेक्स कोशन है दिये गई कथन को पढ़िये और दिये गई वाक्य को पूरा कीजिए राम ने 10 चॉकलेट खरी दी प्रतेक चॉकलेट की कीमत 40 है तो बताइए राम ने दुकानदार को कितने रुपे दिये तो 40 रुपे की एक चॉकलेट है तो यह 10 चॉकलेट खरे दी हैं तो 40 गुना 10 कर देंगे तो यहां आंसर हो जाएगा आपका क्ली option 4 400 next question है प्रिती South City पार्क में सुबेग की सेर के लिए जाती है और 1 km 250 मीटर की दूरी तै करती है वहर नगरपाली का पार्क में साम की सेर के लिए भी जाती है और 2 km 245 दूरी की दूरी तै करती है प्रिती द्वारा एक दिन में तै की गई कुल दूरी आपको निकालनी है तो यहां किलो मिटर को जोड़ दीजिए टोटल किलो मिटर हो जाएंगे आपके पास में 3 किलो मिटर और मिटर को जब हम जोड़ेंगे तो हमारे पास में होगा 495 मिटर तो यहां कुल दूरी हो गई उसके द्वारा तै की गई 3 km 450 वा मीटर Next question है लक्ष्मी अपने स्कूल जाने के लिए सुबे 2 km 450 मीटर की दूरी तै करती है शाम को वह एक फूट ओवर ब्रीज से 1 km 850 मीटर की दूरी तै करती है यदि किसी विशेज दिन फुट आवर ब्रीज बंध हो जाता है और लक्षमी उसी और बापस आती है जिससे वह सुबह जाती है तो लक्षमी द्वारा एक दीन में तै की गई कुल दूरी आपको निकाल लेनी है तो यहां कलक्ष्मी द्वारा एक दिन में तै की गई कुल दूरी जब सौल करेंगे तो हमारे पास में निकलेगी 4 किलो मीटर 400, 4 किलो मीटर 900 मीटर Next question है सुधीर अपने कारेले तक पहुँचने के लिए पहले एक बस में 8 किलो मीटर 500 मीटर की यात्रा करता है फिर वहे एक ओटो रिक्षा लेता है और 2 किलो मीटर 370 मीटर की यात्रा करता है फिर वहे 800 मीटर पैडल चलता है यदि किसी विशेज दिन ओटो रिक्षा उपलबन नहीं है सुधीर उतनी दूरी के लिए दूसरी बस लेता है तो एक दिन में सुधीर ने आने और जाने के लिए कुल कितनी दूरी तै की तो यहां कुल दूरी निकलेगी आने और जाने की ये आपको ध्यान रखना है तो यहां कुल दूरी निकल जाएगी तेईस किलो मीटर तीन सो चालिस मीटर लास्ट कोशन है आपके इसक्वीज अभ्यास का नितीश सप्ता के अंथ में अपनी दादी के घर जाती है वह ट्रेन से पैतालिस किलो मीटर पांसो मीटर की यात्रा करती है वेर वेब एक बस लेती है 25 किलो मीटर 890 मीटर की यात्रा करती है अंथ में वेह एक ओटो रिक्षा लेकर एक किलो मीटर 800 मीटर की दूरी तै करके अपनी दादी के घर पहुंसती है यदि लोटते समय वेह परिवन के समा तीन साधनों का उप्योग करती है तो केबल ट्रेन द्वारा तै की गई कुल दूरी आपको निकाल ली है तो ट्रेन द्वारा कुल दूरी तै करी है कितनी 91 किलो मीटर एक क्राणवे किलो मीटर हो जाएगा यहाँ पर जब इसे सौल करेंगे तो इस तरह से कंप्लीट होता है कक्षा 3 के विशय गर्नित के क्वेज अभ्यास का कंप्ली सॉलुशन इसी तरह हम आपकी विशय अंग्रे जी हिंदी जिन भी विशय की आपकी क्वेज अभ्यास सॉलुशन उपलब्द है तो उन्हें भी लाएंगे और इसी तरह हम आपकी कक्षा से रिलेट और भी इंपोर्टेंट वीडियो देखते रहेंगे तो जुड़े रहें हमारे चैनल के साथ वीडियो को पूरा देखने के लिए धरने बाद